हेलो भाइयों, इस वीडियो के अंदर अपने पर बात करेंगे जो आज के दिन हैदराबाद T10 league का मैच नंबर तीन होगा, जो खेला जाएगा यहाँ पर हैदराबाद हीरोज वर्सेस यहाँ पर महबूब नगर के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी की पूरी जानकारी वीडियो में देने वाला हूँ, बस आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो जो है लास्ट तक वॉच करना है, आपको एक एक चीज यहाँ पर क्लियर हो जाएगी। तो भाइयों ये जो मुकाबला है ना स्टार्ट होगा दोपहर में डेढ़ बजे। वैसे आज के दिन का यह होने वाला मैच नंबर तीन और सेम वेन्यू जहां पर अब तक के सारे मैचेस खेले गए वहीं पर ये मैच खेला जाएगा। सबसे जरूरी चीज क्या है भाइयों कि अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है ना, तो सबसे पहले जाकर आपको टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि लास्ट मोमेंट अपडेट सारी की सारी यहीं पर आने वाली है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है, एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा कमेंट सेक्शन में भी पहले कमेंट में आपको टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप बहुत आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। और ज्वाइन होना जरूरी इसलिए क्योंकि लास्ट मोमेंट अपडेट सारी की सारी यहीं पर आने वाली है। पिच रिपोर्ट जो मैंने आपको पहले दो मैच में बताई वही सेम बैलेंस विकेट है, तो कोई ज्यादा बताने वाली चीज यहाँ पर है नहीं। इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि टीम का लास्ट मैच के अंदर क्या प्लेइंग इलेवन था, क्या बैटिंग ऑर्डर खेला था। तो पहले बात कर लेते हैं महबूब नगर वॉरियर्स की टीम की। इनकी तरफ से लास्ट मैच में ओपन किया अरविंद शेट्टी और एस एस एल एन मूर्ति ने। फिर आए थे यहाँ से प्रवीण कोपलंका, यहाँ से मोहम्मद कलीम, यहाँ से गरिक्की पात राव, विपिन कुमार, मोहम्मद हयाम पाशा, इनके अलावा नंदियाला रेड्डी, यहाँ से गो, गोपावरुप्पू कृष्णा, यहाँ से प्रशांत आईपी, गोपी शेट्टी, वेंकटेश वरालू। तो ये इनकी टीम का लास्ट मैच के अंदर प्लेइंग इलेवन था विद बैटिंग ऑर्डर। अब यहाँ पर ना इन सभी प्लेयर्स के अपन इसी बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग स्टैट्स भी देख लेंगे, जिससे अपन को सारी चीजें यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी। लास्ट जो मैच इनकी टीम ने खेला था वो मैच इनकी टीम यहाँ पर हार गई थी। ओपन किया था ऐसे अरविंद शेट्टी और उनके साथ में आए थे S S L N Murthy. Arvind Shetty ने पैंतीस रन की अच्छी पारी खेली थी। ओवरऑल भी 26 मैच में आठ सौ चौसठ पैंतालीस का बहुत शानदार एवरेज है, इंपॉर्टेंट रहेंगे। S S L N Murthy last match में जीरो किया, रिस्क लेना है तो ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज कोई खास पिक मेरे को लगे नहीं। प्रवीण कोलपंका है जो कि बहुत अच्छे बहुत अच्छे प्लेयर है, तैंतीस रन किए लास्ट मैच में, दो ओवर डाले, विकेटलेस गए, लेकिन बैटिंग भी की वन डाउन प्लस दो ओवर डाले, तो बहुत अच्छे पिक आपके लिए रहेंगे। ओवरऑल भी बयानवे मैच में सत्रह सौ रन सत्रह विकेट है। और मोहम्मद कलीम इक्कीस रन किए, दो ओवर इन्होंने भी पूरे डाले, तो बहुत इंपॉर्टेंट पिक बनते हैं। सात सौ पैंतीस मैच में तेरह हजार रन, सात सौ पचहत्तर विकेट है। यहाँ से गरीब पात राव है, चौंतीस रन किए, एक विकेट इनके भी नाम था, तो ये भी बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों चीजें कर रहा है। तीन सौ तीन मैच में तीन सौ इक्यावन विकेट, तीन सौ चौवालीस रन है। विपिन कुमार लास्ट मैच खेला, लेकिन बैटिंग बॉलिंग इसको नहीं मिली थी। ओवरऑल इकसठ मैच में पांच सौ चौवन चौदह विकेट है, रिकॉर्ड भी उतना खास इसका नहीं है। तो यहां से जो इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेंगे वो है अरविंद शेट्टी, बहुत इंपॉर्टेंट है, परवीन कोलमपंका इंपॉर्टेंट है, मोहम्मद कलीम इंपॉर्टेंट है, और यहाँ से गरीब पात राव इंपॉर्टेंट है। तो इनके जो पहले छह प्लेयर हैं उनमें से ये चार प्लेयर मेरे हिसाब से आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ये चीज आप ध्यान में रख के चलेगा। बात करते हैं जो नेक्स्ट प्लेयर है प्लेइंग इलेवन की उनकी, तो नंबर सात पर आएंगे मोहम्मद हयाम पाशा, इन्होंने भी एक ओवर डाला, विकेटलेस गए थे। तीन सौ इकसठ मैच में पैंतालीस रन, दो सौ चौरासी विकेट है। और यहाँ से नदियाला रेड्डी एक ओवर डाला, विकेटलेस थे, एक सौ चौहत्तर मैच में एक सौ छिहत्तर विकेट है। और ब्रेक बॉलर है, उतने खास पिक मेरे हिसाब से नहीं रहेंगे। यहाँ से गोपा और उपु कृष्णा है, एक ओवर डाल के एक विकेट था, 140 मैच में एक सौ बहत्तर विकेट है, राइट आर्म फास्ट बॉलर है। प्रशांत आईपी एक ओवर डाला, विकेटलेस थे, 10 मैच में 10 विकेट है। और यहाँ से गोपी शेट्टी ने भी यहाँ पर आप देखो एक ओवर डाला था, विकेटलेस गए थे। तो देखो चार प्लेयर मैंने आपको इनके पीछे इंपॉर्टेंट बताया। अब यहाँ से गोपावरूपु कृष्णा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इनकी टीम अगर पहले बॉलिंग कर रही है ना, तो आप यहाँ पर ट्राई करके कर सकते हो मोहम्मद हयाम पाशा या फिर प्रशांत आईपी, दोनों को या दोनों में से किसी एक को ट्राई कर सकते हो जब इनकी टीम पहले बॉलिंग करे। अब देख लेते हैं इनके बेंच के प्लेयर्स के स्टेट्स और स्टार्टिंग डेथ ओवर्स। तो ये इनके बेंच के प्लेयर्स के स्टेट्स हैं। लास्ट मैच के अंदर इनकी तरफ से पावर प्ले में आए थे जी कृष्णा और यहाँ से प्रशांत आईपी, डेथ में आए थे मोहम्मद हयाम पाशा, जी राव और एम कलीम यहाँ पर डेथ के अंदर बॉलिंग करवाने आए थे। अब देख लेते हैं इनके दूसरी टीम की प्लेइंग इलेवन और उनका बैटिंग ऑर्डर। तो हैदराबाद हीरोज की टीम की बात कर लेते हैं। तो इनकी तरफ से यहाँ पर ओपन करेंगे पवन कुमार, सीवी आनंद, फिर आएंगे ऐसे आर एल वी प्रसाद, इनके बाद में आएंगे अनिल कुमार, सी एस श्रीकांत, इनके बाद में अगर आप देखोगे यहाँ पर आपको दिखेंगे रेमेला सेरमा, यहाँ से प्रशांत कुमार, खाजा शाइक सिद्दीकी, अब्दुल वाहिद वेगी शैलेश और उनके बाद में अशोक वासुदेवन जो कि एज ए इम्पैक्ट प्लेयर यहाँ पर खेले थे। ये चीज आप ध्यान में रख के चलेगा। अब देख लेते हैं यहाँ पर इनके इन सभी प्लेयर्स के इसी बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग स्टैट्स। लास्ट में जो इनकी टीम का हुआ था, इनकी टीम भी यहाँ पर हारी थी, जैसे उनकी टीम हारी थी, दोनों टीम जो है अपना लास्ट मैच हार के आ रही है। ओपन कौन करेगा? पवन कुमार और सीवी आनंद। पवन कुमार ने 22 रन की पारी खेली थी, ओवरऑल 236 मैच में बयालीस रन, 26 विकेट है, इंपॉर्टेंट है। सीवी आनंद 18 रन की एक विकेट थे, तो अच्छे पिक है क्योंकि बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी आपको करके दे रहे हैं। आर एल वी प्रसाद उनसठ नोट आउट किया, 114 मैच में इक्कीस सौ रन, इकतीस का एवरेज है, बढ़िया प्लेयर है। अनिल कुमार ने 18 रन किया, एक सौ अंठानवे मैच में इकतीस सौ रन, 20 का एवरेज है, ठीक ठाक से प्लेयर है ये। सी एस श्रीकांत नंबर 5 पर आते हैं, सात के साथ दो ओवर डालते हैं, जीरो रन जीरो विकेट थे, एक सौ उनसठ मैच में सत्ताईस सौ रन, एक सौ छब्बीस विकेट है। और रेमेला सेरामा नो बैटिंग रहे थे, 118 मैच में दो सौ उनतालीस रन, इक्यानवे विकेट है। बॉलिंग थोड़ी बहुत करवा सकते हैं, लेकिन लास्ट मैच में इनको एक भी ओवर यहाँ पर नहीं मिला था। तो यहाँ पर जो इनके पहले छह प्लेयर हैं, इनमें से इंपॉर्टेंट प्लेयर है पवन कुमार, सीवी आनंद, यहाँ से आर एल वी प्रसाद, इनके अलावा यहाँ से सी एस श्रीकांत भी मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट रहेंगे। और यहाँ से आप अनिल कुमार को बैटिंग फर्स्ट में जरूर ट्राई कर लेना, बाकी यहाँ पर कोई खास ऑप्शन है नहीं। नेक्स्ट जो प्लेयर है प्लेइंग इलेवन के, उनकी अगर बात करूं मैं यहाँ पे, तो नंबर 7 पर कौन आएगा? प्रशांत कुमार। लास्ट मैच में नो बैटिंग रहे थे, ओवरऑल तेईस मैच में बहत्तर रन है। खाजा नो बैटिंग रहे थे, चार सौ नवासी मैच में पैंतालीस सौ रन है, सतहत्तर विकेट है। मतलब बॉलिंग बहुत कम करवाता है और बैटिंग बहुत नीचे कर रहा है, तो उतना इंपॉर्टेंट ये नहीं रहेगा।
साइक सिद्दीकी एक ओवर डाला, विकेट लेस थे, 240 मैच में 120 इनके नाम विकेट है। अब्दुल वाहिद इंपॉर्टेंट बॉलर, एक विकेट था, 170 मैच में 160 विकेट है, राइट आर्म फास्ट बॉलर है, इंपॉर्टेंट रहेंगे। वेगी शैलेश दो विकेट ले गए थे, 270 मैच में दो सौ उनतालीस विकेट है। और अशोक वासुदेवन एक ओवर डाला, विकेट लेस थे। तो देखो पांच प्लेयर मैंने आपको पीछे इंपॉर्टेंट बताया। अब यहाँ से अब्दुल वाहिद और यहाँ से वेगी शैलेश ऐसे प्लेयर है जिनको आप टीम में ट्राई करके चल सकते हो। अब देख लेते हैं इनके बेंच के प्लेयर्स के स्टेट्स और स्टार्टिंग डेथ ओवर्स। तो ये इनके बेंच के प्लेयर के स्टेट्स हैं। लास्ट मैच में इनकी तरफ से पावर प्ले के ओवर डाले थे ए वाहिद और सीवी आनंद ने। डेथ के अंदर आए थे यहाँ से वी शैलेश और सी एस श्रीकांत यहाँ पर डेथ के अंदर बॉलिंग करवाने आए थे। ये चीज आप ध्यान में रख के चलेगा। एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका है कंप्लीट, चलेंगे डेमो टीम की तरफ। लेकिन उससे पहले टेलीग्राम चैनल से जुड़ना जरूरी है क्योंकि लास्ट मोमेंट अपडेट यहीं पर आएंगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में पहले कमेंट में आपको टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो टॉप पर पिन किया हुआ दिया हुआ है। बात करेंगे डेमो टीम की, तो डेमो टीम के अंदर अगर आप देखोगे ध्यान से तो विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने यहाँ पर पिक किया है आर प्रसाद को, यहाँ से बैटिंग सेक्शन से C S Srikanth, A Shetty, P Panka, इनके अलावा के कुमार और ऑलराउंडर सेक्शन से सी वी आनंद, ए वाहिद, यहाँ से जी वेंकटा है। इनके अलावा देख सकते हो आप जी चैतन्य, एम कलीम, वी शैलेश है, captain C V Anand, vice captain यहाँ से पी कोलपंका है। लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम मिलेगी टेलीग्राम पे, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।